अगर आप अपनी स्प्रिंट की स्पीड को बढ़ाना चाहते हो तो उसके लिए एक चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है और वो चीज़ है Stride Length. अब ये Stride Length क्या होता है? अब आप में से बहुत सारे लोग ये सोचोगे कि क्या यार ये छोटी सी चीज़ के बारे में पूछ रहे हैं, Stride Length तो सबको मालूम होती है, लेकिन हमारे दिमाग में जो Stride Length की मीनिंग है वो हंड्रेड परसेंट सही नहीं है। आप सबको और इवन मुझे भी कुछ टाइम पहले तक ये लगता था कि Stride Length हमारे दो कदम के बीच का डिस्टेंस होता है, मतलब जहाँ पे हमारा पैर टच हुआ उसके बाद अगली जगह पे जहाँ पे हमारा पैर टच होगा उन दोनों पॉइंट्स के बीच के डिस्टेंस को हम लोग Stride Length मानते हैं। तो अब इसमें गलत क्या है? मेरे हिसाब से Stride Length टेक ऑफ और टचडाउन के टाइम पे हमारे हिप के बीच का जो डिस्टेंस है उसे बोलेंगे। ज़्यादा कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, मैं इसे अभी समझा देता हूँ। आप ये वीडियो में देख सकते हो कि एक एथलीट है वो दौड़ के जा रहा है और इसी वीडियो में हम लोग देखते हैं कि Stride Length क्या होगी। यहाँ पे जो कोन्स हमने रखे हैं ये दो मीटर दूर है। अब क्योंकि इस एथलीट का पैर इस जगह पे टच हो गया है और अगली बार इसका पैर यहाँ पे टच हुआ है, तो हम लोग क्लियरली देख सकते हैं कि इसका एक बार पैर यहाँ टच हुआ और उसके बाद यहाँ पे हुआ और ये बिल्कुल कोन के सामने है और कोन दो मीटर दूर है। तो इसका मतलब ये हुआ कि इस एथलीट की जो Stride Length है वो है दो मीटर। लेकिन मेरे हिसाब से असली Stride Length वो होगी जहाँ पे हमारे हिप्स ट्रेवल कर रहे हैं हवा में। हम देख सकते हैं कि इस एथलीट का पैर यहाँ पे टच हुआ है। हम इस एथलीट की जो Stride Length है उसको इस पोजिशन से नहीं नापेंगे, बल्कि उस पोजीशन से नापेंगे जब इस एथलीट का पैर जमीन से उठ जाएगा। हम लोग देख सकते हैं कि इस एथलीट का पैर जस्ट यहाँ पे उठा है और इस एथलीट के हिप की पोजीशन ये है। अब अगर हम लोग वीडियो को थोड़ा सा आगे बढ़ाएंगे तो इस एथलीट का पैर यहाँ पे टच हो रहा है और इस टाइम पे इस एथलीट के हिप यहाँ पे है। तो अब ये जो दो पॉइंट्स हैं इनके बीच का जो डिस्टेंस है वो एक असली Stride Length होनी चाहिए, लेकिन इसे मेजर करने का हमारे पास कोई भी तरीका नहीं है, इसलिए हम लोग नीचे वाली लेंथ को ही Stride Length मान लेते हैं। हमें हमारी इस Stride Length को बढ़ाना है, लेकिन अगर हम लोग इस Stride Length को बढ़ा रहे हैं तो फिर हमारी ये वाली Stride Length भी बढ़नी चाहिए। और ऐसा हमेशा नहीं होगा कि अगर हमारी ये Stride Length बढ़ रही है तो ये Stride Length भी बढ़ेगी। जब एक एथलीट ओवर स्ट्राइड करने लग जाता है तो एथलीट की ये वाली Stride Length उतनी ही रहती है, लेकिन ये Stride Length बढ़ जाती है और ऐसा करने से हमारी स्पीड ज़्यादा नहीं बढ़ पाएगी। अगर एक एथलीट का पैर उसके हिप के जस्ट नीचे टच होता है तो फिर उसके नीचे वाली Stride Length और ऊपर वाली Stride Length में ज़्यादा अंतर नहीं होगा। लेकिन वहीं पे अगर किसी एथलीट का पैर उसके हिप के आगे टच होता है तो ऐसे में उसके नीचे वाली Stride Length तो बढ़ जाएगी, लेकिन ऊपर वाली Stride Length कम रहेगी। तो इसलिए हमें नीचे वाली Stride Length को बढ़ाने से ज़्यादा हमारे ऊपर वाली Stride Length को बढ़ाने पे ध्यान देना चाहिए, क्योंकि नीचे वाली जो Stride Length है वो एक आउटपुट है और जो ऊपर वाली Stride Length है वो एक इनपुट है। हमें ये कोशिश नहीं करना है कि हम लोग एक जगह पे पैर रखने के बाद अपने दूसरे पैर को ज़्यादा से ज़्यादा दूर रखें, बल्कि हमें ये कोशिश करना है कि हम हमारे हिप को ज़्यादा से ज़्यादा आगे लेके जाएं। अगर सिर्फ नीचे वाली Stride Length को बढ़ाने से काम चलता तो सभी एथलीट्स बाउंडिंग करते, कोई भी दौड़ता नहीं। I hope आप सब समझ गए होंगे कि असली Stride Length क्या होती है। तो अब जो हमारी Stride Length है वो हमारी स्पीड को कैसे अफेक्ट करती है। स्पीड का सिंपल सा फॉर्मूला होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम। जो डिस्टेंस है वो आपकी Stride Length है और जो टाइम है वो आपके स्ट्राइड की फ्रीक्वेंसी है। अगर आप एक सेकंड में एक कदम लेते हो और वो एक कदम आपका डेढ़ मीटर लंबा है तो आपकी स्पीड होगी 1.5 मीटर पर सेकंड। वहीं पे अगर आप एक सेकंड में दो कदम लेते हो और जो कदम आप ले रहे हो उसकी लेंथ है दो मीटर, तो फिर आपकी स्पीड हो जाएगी चार मीटर पर सेकंड। अगर हमें हमारी स्पीड को बढ़ाना है तो उसके लिए हमें इस चीज को बढ़ाना पड़ेगा और हमारे एक कदम का जो टाइम है उसे कम करना पड़ेगा। तो अब हम लोग हमारी Stride Length को कैसे बढ़ा सकते हैं? अब अगर हमें हमारी Stride Length को बढ़ाना है तो फिर कितना बढ़ाना है ये जानने के लिए आपको नॉर्मल नंगे पैर खड़े हो जाना है और किसी स्टिक को अपने पैरों के बीच में फंसा लेना है और इस स्टिक को आपको मैक्सिमम हाइट पे उठा लेना है। अब आपको जमीन से इस स्टिक तक का डिस्टेंस नापना है और ये जो हाइट रहेगी इसे हम लोग बोलेंगे ट्रोकेंटर लेंथ, मतलब ये आपके पैरों की लंबाई है। अब उसके बाद आपको ये वाला टेबल देखना है, आपकी जो ट्रोकेंटर लेंथ है आपको उसके सामने की लाइन को देखना है। जैसे कि मान लेते हैं कि इस एथलीट की ट्रोकेंटर लेंथ है 90 सेंटीमीटर, तो फिर ये एथलीट को इस लाइन को देखना पड़ेगा। अगर आपकी 75 सेंटीमीटर है तो फिर आपको ये लाइन को देखना होगा। तो हम लोग इस एथलीट के लिए देखते हैं कि इस एथलीट की Stride Length कितनी होनी चाहिए। हमें ये 90 सेंटीमीटर वाली लाइन को देखना है। अब इसके बाद में यहाँ पे आगे पांच कॉलम है, 2.3 और 2.5 वाला जो कॉलम है ये फीमेल्स के लिए है और 2.5, 2.6 और 2.7 वाला कॉलम मेल्स के लिए है। अगर हम किसी मेल के लिए देखेंगे तो हमें ये दो कॉलम हटा देना है और अगर हम लोग किसी फीमेल के लिए देखेंगे तो हमें ये दो कॉलम हटा देना है। तो अभी क्योंकि ये एथलीट मेल है तो ये दो कॉलम हम हटा देते हैं। अब ये जो तीन कॉलम है इनको हम लोग रेट कर सकते हैं एवरेज, गुड और बेस्ट। मतलब अगर आपकी Stride Length इतनी है तो फिर ये एवरेज है, अगर आपकी Stride Length इतनी है तो फिर ये गुड है और अगर आपकी Stride Length इतनी है तो फिर ये बेस्ट रहेगा। अब क्योंकि इस एथलीट के पैर 90 सेंटीमीटर लंबे थे, हमें ये लाइन को देखना है। अब अगर ये एथलीट 2.25 मीटर लंबे स्टेप्स ले रहा है तो फिर ये एक एवरेज Stride Length होगी इस एथलीट के लिए। लेकिन अगर ये एथलीट 2.34 सेंटीमीटर लंबे स्टेप्स ले रहा है तो वो एक अच्छी Stride Length होगी और इस एथलीट के लिए 2.43 मीटर वाली Stride Length सबसे बेस्ट होगी और इस रेंज से ज्यादा Stride Length हमें नहीं बढ़ानी चाहिए। तो आप ये टेबल का एक बार स्क्रीनशॉट ले सकते हो और अपनी Stride Length को भी आराम से कैलकुलेट कर सकते हो। फीमेल्स के लिए जो ये तीन कॉलम है इनको भी हम लोग वैसे ही रेट करेंगे। ये कॉलम होगा एवरेज Stride Length के लिए, ये होगा गुड Stride Length के लिए और ये होगा बेस्ट Stride Length के लिए। तो अब अगर हमें पता चल गया कि हमारी Stride Length कितनी होनी चाहिए तो आप सबसे पहले एक बार ये चेक कर लो कि आपकी Stride Length कितनी है। अब अगर आपकी Stride Length जितनी होनी चाहिए उससे कम है और आप उसे बढ़ाना चाहते हो तो फिर उसके लिए क्या करना होगा? उसके लिए हमें मेजरली छह स्टेप्स फॉलो करने होंगे। नंबर वन है मैक्सिमम स्ट्रेंथ। एक एथलीट को अपनी मैक्सिमम स्ट्रेंथ को बढ़ाना पड़ेगा। अब मैक्सिमम स्ट्रेंथ क्या होता है, इसमें हम लोग कुछ एक्सरसाइजेस को काउंट कर सकते हैं जैसे कि स्क्वाट, डेडलिफ्ट, ओवरहेड स्क्वाट या फिर बेंच प्रेस। ये जो एक्सरसाइजेस है इन एक्सरसाइजेस में हमें कोशिश करना है कि हम ज्यादा से ज्यादा वेट लिफ्ट कर पाएं और वो जो वेट लिफ्ट कर रहे हैं अगर हम लोग सिर्फ एक रेप के लिए लिफ्ट कर पा रहे हैं तब भी चलेगा, लेकिन हमें हमारी स्ट्रेंथ को बढ़ाना होगा। एक बार आपकी अच्छी खासी मैक्सिमम स्ट्रेंथ बन जाए उसके बाद सेकंड स्टेप में आपको अपनी पावर को बढ़ाना पड़ेगा। उसके लिए हम लोग एक्सरसाइजेस कर सकते हैं जैसे कि power clean, power snatch, hip thrust या फिर जंप स्क्वाट्स। ये हो जाने के बाद तीसरा स्टेप है हमारी एक्सप्लोसिवनेस को बढ़ाना।
उसके लिए हम लोग एक्सरसाइजेस कर सकते हैं, जैसे कि broad jump, box jump, medicine ball या फिर शॉर्ट पुट वाले थ्रोज। और हमें इन सब एक्सरसाइजेस में डिस्टेंस या फिर हाइट को बढ़ाना चाहिए। हमने हमारी स्ट्रेंथ बढ़ा ली है, पावर बढ़ा ली है, स्पीड बढ़ा ली है, लेकिन बहुत बार क्या होता है, ये करने से भी एथलीट की स्पीड या फिर उसकी Stride Length नहीं बढ़ती है। और उसका एक मेन रीजन ये हो सकता है कि ये जो सारी एक्सरसाइजेस हमने करी हैं, जो स्ट्रेंथ, पावर और एक्सप्लोसिवनेस हमने बढ़ाई है, उन सब में हमने डबल लेग एक्सरसाइजेस ज्यादा करी थी। मतलब हम लोग हमारे दोनों पैरों से फोर्स लगा रहे थे, लेकिन दौड़ते टाइम तो हमें सिर्फ एक ही पैर का यूज करना है। तो इसलिए अब हमें ये तीन स्टेप्स फिर से फॉलो करने पड़ेंगे, लेकिन वही चीज हम लोग सिंगल लेग से करेंगे। स्टेप फोर में हमें हमारी सिंगल लेग स्ट्रेंथ को बढ़ाना है। उसके लिए हम लोग सिंगल लेग स्क्वाट कर सकते हैं, सिंगल लेग डेडलिफ्ट कर सकते हैं और सिंगल लेग पावर के लिए हम लोग स्प्लिट क्लीन, स्प्लिट स्नैच जैसी एक्सरसाइजेस कर सकते हैं। इसके बाद सिंगल लेग एक्सप्लोसिवनेस बढ़ाने के लिए सबसे अच्छी एक्सरसाइजेस हैं सिंगल लेग बॉक्स जंप या फिर हॉपिंग। और एक और चीज आपकी Stride Length को बढ़ाने में सबसे ज्यादा मदद करेगी और वो है बाउंडिंग। और मैक्सिमम एथलीट्स के लिए ये स्टेप जरूर काम करेंगे। इन सब चीजों को करके आप अपनी Stride Length को बढ़ा पाओगे, लेकिन हमें हमारी Stride Length को इतना भी नहीं बढ़ाना है कि उससे हमारी स्ट्राइड की फ्रीक्वेंसी कम हो जाए, क्योंकि जैसे जैसे हमारी Stride Length बढ़ते जाती है वैसे वैसे हमारी स्ट्राइड की फ्रीक्वेंसी भी कम होते जाएगी। और अगर हमारी स्ट्राइड की फ्रीक्वेंसी कम हो रही है तो उससे हमारी स्पीड भी कम हो सकती है। Stride Length और स्ट्राइड फ्रीक्वेंसी के बीच का एक बैलेंस ढूंढना पड़ेगा और वो बैलेंस ढूंढने के लिए सबसे अच्छी एक्सरसाइज होती है विकेट रनिंग। अगर आप अपनी Stride Length को बढ़ाने की कोशिश कर रहे हो तो उससे पहले आपको ये चेक करना है कि आपका ग्राउंड कॉन्टेक्ट कैसा है। अगर दौड़ते टाइम आपका पैर आपके हिप के आगे टच होता है तो फिर आपको अपनी Stride Length को बिल्कुल नहीं बढ़ाना चाहिए। आपको पहले कोशिश करना है कि आप अपने पैर को अपने हिप के नीचे लाना सीख जाओ। ये करने के बाद अगर आप अपनी Stride Length को बढ़ाओगे तो फिर आपको ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। मैं एक और बार फिर से ये आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि Stride Length इंपॉर्टेंट है, लेकिन ये एक अकेली चीज़ नहीं है। इसके साथ साथ हमें हमारी स्ट्राइड की फ्रीक्वेंसी को भी बढ़ाना चाहिए। अब स्ट्राइड की फ्रीक्वेंसी को हम लोग कैसे बढ़ा सकते हैं वो जानने के लिए आप ये वाला वीडियो देख सकते हो। अब अगर इस वीडियो पे 500 लोगों ने स्ट्राइड फ्रीक्वेंसी कमेंट किया तो फिर मैं वो वीडियो जल्द से जल्द बनाऊंगा। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और आपने इससे कुछ सीखा होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना और अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना ताकि आप ऐसी वीडियोस को मिस ना करो।